Hello my dear friends, welcome to Education Point Online. तो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड हमारा Laplace Transform का जो पहला पार्ट था वो हमारा कंप्लीट हो गया था फ्रेंड, और आज से अपन यहाँ से दूसरा पार्ट स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है आपका Laplace Invers. तो ये आज आपका इंट्रोडक्शन क्लास है जहाँ पे मैं आपसे टॉपिक डिस्कस करूँगा और फॉर्मूले डिस्कस करूँगा कि अपन को कौन कौन से फॉर्मूलेज यूज़ करने हैं और Laplace Invers निकालने के कितने सारे मेथड्स होते हैं और कौन कौन से मेथड अपन को पढ़ना है। ठीक है फ्रेंड, और लेक्चर्स की भी बात करूँगा, कौन सा लेक्चर आपका फ्री कंटेंट रहेगा, कौन सा पेड कंटेंट रहेगा। देखिए बहुत बच्चे ऐसा सोच रहे होंगे कि सर को पैसा कमाना है इसलिए सर, देखो फ्रेंड आप कहीं भी यूट्यूब पे देखोगे तो फ्री प्लेटफॉर्म में सिर्फ आपको काम चलाओ चीज़ें मिलेंगी, उसे पढ़कर आप पास नहीं हो सकते। अगर मैं इसमें कट करके मैं इसको चार लेक्चर तीन लेक्चर में पूरा Laplace Invers कंप्लीट करवा देता, आप उस समय खुश तो हो जाते कि अरे यार मैंने Laplace Invers पढ़ लिया, लेकिन जब आप एग्जाम में बैठते आपसे क्वेश्चन ही नहीं बन पाते। अच्छे से पढ़ने के लिए एक एक टॉपिक को समय चाहिए फ्रेंड, और समय देखो कोई भी इंसान मेहनत करेगा तो एटलीस्ट वो ये चाहेगा कि उसको उस मेहनत का फल मिले। ठीक है, मैं चाहता तो फ्री कंटेंट देने में कुछ नहीं है, लेकिन उस कंटेंट से कोई फ़ायदा ही नहीं होगा। जितने भी यूट्यूब में कंटेंट है वो इनकम्प्लीट कंटेंट है। इनकम्प्लीट मतलब आपको पढ़कर उससे कोई बेनिफिट होने वाला नहीं, उल्टा नुकसान होगा, आपका समय भी चला जाएगा और आप सोचोगे कि यार काश मैं अच्छे से पढ़ लेता। ठीक है my dear friend, चलिए तो देखिए Laplace Invers के जो भी मेथड्स है आज अपन यहाँ पे उसके लिए बात करेंगे। तो आज का तो ये लेक्चर आपका फ्री कंटेंट है जहाँ पे अपन फॉर्मूला डिस्कस करेंगे my dear friend. चलिए अब आगे देखते हैं, जो हमारा दूसरा लेक्चर होगा वो फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉब्लम पर होगा। ये आपका पेड है, इसके बाद सारे लेक्चर्स फ्रेंड पेड है क्योंकि मैं इसको बहुत अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ, फालतू वाला काम करना नहीं है क्योंकि कोई इससे बेनिफिट होगा नहीं। तो जो बच्चे इंटरेस्टेड है, जो चाहते हैं पढ़ें, वो क्लास को ज्वाइन कर सकते हो। प्रीवियस वीडियो को देखकर आप जज कर सकते हो कि हमारे यहाँ कौन से लेवल की पढ़ाई हो रही है my dear friend. तो जो सबसे पहला मेथड होगा, ठीक है, वो क्या करेंगे अपन, उसको फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉब्लम को करेंगे। दूसरा है हमारा लॉग वाले प्रॉब्लम्स होते हैं, उसको अपन करेंगे थर्ड लेक्चर में। फ्रेंड ये कॉन्वोल्यूशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैक्सिमम माना गया है कि अगर एग्ज़ाम होता है तो 90% चांस है कि यहाँ से क्वेश्चन आते ही आते हैं। 90% चांस है कि आपको कन्वोल्यूशन थ्योरम के क्वेश्चन वो देगा ही देगा। अगर आपको कन्वोल्यूशन का थ्योरम देता है, है बहुत आसान, बहुत ही आसान मैनर में अपन पढ़ेंगे। इसलिए आप यहाँ पे देख सकते हो कि कन्वोल्यूशन का अपन ने दो लेक्चर रखा है, लेक्चर फोर और लेक्चर फाइव हमारा किस पे होगा, कन्वोल्यूशन थ्योरम पर होगा my dear friend. तो आपके university exam point of view से कन्वोल्यूशन थ्योरम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए उसके बाद बात करते हैं पार्शियल फ्रैक्शन का, ये भी इंपॉर्टेंट है। और आपको पता है पार्शियल फ्रैक्शन पढ़ाने से पहले मुझे बेसिक का पार्शियल फ्रैक्शन आपको पढ़ाना पड़ेगा। आप बोलोगे सर बेसिक का पार्शियल फ्रैक्शन, हाँ जो आपने इलेवन ट्वेल्व में पढ़ा था बहुत बच्चों को दिमाग से निकल गया होगा, तो पहले मुझे वो चीज़ें कंप्लीट करके फिर ही ना अपन उसका क्या निकाल पाएंगे, Laplace Invers निकाल पाएंगे फ्रेंड, ठीक है। तो इसके लिए अपन आपके लिए बेसिक भी मैं आपको पढ़ा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। और आप अगर पहले के लेक्चर को देख रहे हो तो आपको एक आइडिया हो चुका होगा कि नहीं सर बेसिक को भी लेके चल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि सर बस ऊपर से ऊपर जा रहे हैं, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं बेसिक भी चीज़ों को बता रहा हूँ, जहाँ पे टू प्लस वन आ रहा है मैं वहाँ भी चीज़ों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ माय डियर फ्रेंड। चलो उसके बाद एक स्पेशल केस है जिसपे GATE से बांध के चलो बहुत बार क्वेश्चन आए, ये आपका स्पेशल केस है, ठीक है, जो मैं आपको बताऊंगा वहाँ पर। स्पेशल केस से GATE में हर बार क्वेश्चन पूछा है, तो अगर आप अगर फ्यूचर में GATE की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आपको ये बहुत बेनिफिशियल होगा, ठीक है। अगर फ्यूचर की बात करो, अगर फ्यूचर में आप GATE के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो तो ये वाला टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, special case with GATE question बहुत बार पूछा है यार मैंने, बहुत कम ऐसा देखा है कि GATE में चीज़ें रिपीट होती, लेकिन इस टॉपिक से चीज़ें क्या होती है फ्रेंड, रिपीट होती है। उसके बाद जो हमारा लेक्चर एट होगा माय डियर फ्रेंड, वो होगा एप्लीकेशन ऑफ Laplace Transform, और यहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं। और फ्रेंड इजी नहीं है, Laplace Invers को अगर बोला जाए कि बहुत आसानी से हो जाएगा Laplace Transform की तरह, तो ये बिल्कुल भी होने वाला नहीं है माय डियर फ्रेंड। आप एकदम मान के चलो कि बहुत कंसेप्चुअल है, आपको एक एक स्टेप को समझना पड़ेगा, फील करना पड़ेगा, तभी जाके आप क्वेश्चंस को कर पाओगे। अगर आप फील नहीं कर रहे हो तो थोड़ा मुश्किल में आ जाओगे, क्योंकि ये आसान टॉपिक में से कुछ भी नहीं है इसमें। ये जो सात लेक्चर्स है आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें मान के चलो कितने भी ख़राब अगर अपन क्वेश्चंस करते हैं तो एटलीस्ट फोर्टी प्लस या फिफ्टी तक तो क्वेश्चंस अपन लगा ही लेंगे इसमें। टोटल की बात कर रहा हूँ मैं, टोटल फोर्टी फिफ्टी क्वेश्चंस जो आपके कंसेप्ट को बिल्ड करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा माय डियर फ्रेंड। तो आप इसको लिख लो ताकि फिर अपन कहाँ पे आ पाएँ, फॉर्मूले डिस्कस मैं आपसे कर लूँ और फॉर्मूले पे बेस्ड एक दो न्यूमेरिकल भी मैं आपके लिए सॉल्व कर पाऊँ। तो आप इसे लिख लो माय डियर फ्रेंड। चलिए फ्रेंड, तो देखिए फॉर्मूला मैंने आपके लिए बेसिक लिख दिया है यहाँ पे, लेकिन सबसे पहले अपन चैप्टर की बात कर लेते हैं कि चैप्टर में अपन को पढ़ना क्या है और इसका डेफिनेशंस वगैरह क्या है। तो फ्रेंड देखिए अपन ने Laplace Transform में जो पढ़ा था थोड़ा सा रिकॉल करते हैं उसको। हमने पढ़ा था सबसे पहले Laplace Transform, ठीक है, और Laplace Transform में अपन ने जो पढ़ा था उसको थोड़ा सा मैं रिकॉल कर देता हूँ आपके लिए। मैंने आपको बताया था कि Laplace में क्या होता था, एफ टी को अपन क्या मांगते थे, F T is a function of T, F T is a function of T, F T जो है वो टी का क्या है, फंक्शन है। अगर मैंने बोला था कि अगर आप इस एफ टी का Laplace निकालते हो, अगर आप क्या करते हो एफ टी का Laplace निकालते हो तो ये आपको क्या निकलता था, फंक्शन ऑफ एस। यहाँ पे एक ऑपरेशन लगता था, ठीक है, इस ऑपरेशन के बारे में भी बताया था कि Laplace में कौन सा ऑपरेशन लगता है। तो जब हमने फंक्शन ऑफ टी में Laplace लगाया था तो वो किसमें बदल गया था, फंक्शन ऑफ एस में वो क्या हो गया था, कन्वर्ट हो गया था।
ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, उल्टा है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया हुआ रहेगा, देखो अगर आप इस Laplace को इधर शिफ्ट करते हो तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, ये चला जाएगा इधर तो ये हो जाएगा Laplace Invers. ये क्या हो जाएगा फ्रेंड, Laplace Invers. मतलब अब हमें क्या करना, उल्टा करना है। अपन क्या कर रहे थे, Laplace Transform से फंक्शन ऑफ टी को फंक्शन ऑफ एस में कन्वर्ट कर रहे थे। यहाँ पे हमें उल्टा करना है, यहाँ पे अपन को फंक्शन ऑफ एस को किस में कन्वर्ट करना है, फंक्शन ऑफ टी में। थोड़ा सा समझना है इसका मैकेनिज्म। एफ टी में अगर आप Laplace Transform लगाते तो क्या निकल जाता, फंक्शन ऑफ एस निकल जाता। अगर आप फंक्शन ऑफ एस में Laplace Invers लगाओगे तो ये क्या बदल जाएगा, फंक्शन ऑफ टी में बदल जाएगा। मतलब समझ लो कि वही काम है, पहले एफ टी से फंक्शन ऑफ एस में कर रहे थे और अब एफ एस से क्या करेंगे, फंक्शन ऑफ टी में कन्वर्ट करेंगे। और फंक्शन ऑफ टी में जो कन्वर्ट करने का जो तरीका है वो है Laplace Invers का। तो फ्रेंड मान लो कि F S is a function of S, अगर एफ एस क्या है, किसी एस का फंक्शन है, तो अगर आप इस एफ एस में Laplace Invers लगा दोगे तो वो किसमें बदल जाएगा, वो बदल जाएगा फंक्शन ऑफ टी में। वो किसमें बदल जाएगा माय डियर फ्रेंड, वो बदल जाएगा आपका फंक्शन ऑफ टी में। तो यहाँ पे ठीक क्या करना है, उल्टा करना है। ये जो Laplace था वो राइट हैंड साइड में जाएगा तो Laplace Invers में हो जाएगा। और एक बात याद रखना कि उल्टा चलने में हमेशा दिक्कत होती है, ये आपको पता है। एफ टी से F S very easy process, कुछ मैंने आपको तरीके बताए थे, कुछ स्टेप्स मैंने बताए थे, कुछ फॉर्मूले भी बताए थे, ठीक है, वहाँ पे पहचानना बहुत ही आसान था। लेकिन फंक इसको Laplace Invers से, से फंक्शन ऑफ टी में कन्वर्ट करने के लिए it's not to be easy, इतना आसान ये नहीं होने वाला है। तो आप उसके लिए पहले से प्रिपेयर रहें और आप जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे आप खुद से कभी भी कर सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो आप इसे नोट करो, ठीक है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा फॉर्मूला देख लो पहले, उसके बाद नोट करना। जैसे कि कभी Laplace Invers, ठीक है, Laplace inverse one upon S का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। Laplace inverse one upon S का पावर एन क्या हो जाएगा, टी का power n minus one upon n minus one का factorial. Laplace inverse one upon S square plus A square क्या हो जाएगा, one upon A sine A T. Laplace inverse S upon S square plus A square हो जाएगा cos A T. Laplace inverse one upon S square minus A square one upon A sine hyperbolic A T. Laplace inverse S upon S square minus A square cos hyperbolic A T. तो ये कुछ स्पेशल फॉर्मूले हैं जो आपको याद रखना, जो आपको यूज़ होगा। तो चलो इस फॉर्मूले को थोड़ा सा अपन क्या करेंगे, अच्छे से रिकॉल कर लेंगे, लेकिन आप एक बार इसको नोट कर लो, तब इस फॉर्मूले से अपन कुछ सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। और आपने देखा होगा कि अरे यार ये तो ठीक उसका उल्टा ही है। कैसे, जब अपन कॉस ए टी का Laplace निकालते थे तो क्या होता था, S upon S square plus A square. अगर इसका इन्वर्स निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, कॉस ए टी हो जाएगा।
जब अपन साइन ए टी का Laplace निकालते थे तो क्या आता था, a upon s square plus a square, लेकिन यहाँ पे क्या है, one upon s square plus a square का अगर तुम Laplace Invers निकालोगे तो one upon a sine A T. थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे तो थोड़ा सीख हो जाएगा। आ, मेरा भी तबीयत थोड़ा दो तीन दिन से ख़राब था तो आज एनर्जी लेवल थोड़ा डाउन है। कल तक इंशाल्लाह मैं बहुत अच्छे से फिट हो जाऊंगा, एनर्जी लेवल फिर से वापस आ जाएगा। चलिए कुछ क्वेश्चंस लगाते हैं Laplace Invers के, ठीक है। थोड़ा दिक्कत आपको शायद नहीं होना चाहिए, फॉर्मूलेज एकदम ठीक हैं, थोड़ा उल्टा चलने में हमेशा दिक्कत होता है, तो मैं आपको वो बात तो खैर बोल ही रहा हूँ। चलिए मान लीजिए कि आपको क्वेश्चन दे दे कि Laplace Invers, ये Laplace Invers का सिंबल है, आप निकालो five upon s square plus thirty six, ठीक है। अगर आपको ऐसा Laplace Invers निकालने के लिए बोल दे तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप यहाँ पे फाइव को बाहर निकाल लो, क्योंकि फाइव कांस्टेंट है, फाइव को बाहर निकाल लो, तो बचा क्या, Laplace inverse one upon s square plus thirty six, यही बचा है। और आपको पता है कि थर्टी सिक्स किसका स्क्वायर होता है, वो सिक्स का स्क्वायर होता है, तो आप इसको लिख सकते हो, you can write here Laplace inverse one upon s square plus six का होल स्क्वायर। अब आपको क्या करना है, कंपेयर करना है फॉर्मूले से, तो यहाँ पे जो फॉर्मूला लगेगा वो ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे फिट हो जाएगा, one upon s square plus a square. देखो one upon s square plus a square का यहाँ पे फॉर्मूला फिट हो जाएगा। फॉर्मूला क्या है, one upon a sine A t, ये फॉर्मूला यहाँ पे लग जाएगा। तो आइए देखते हैं ये क्या हो जाएगा। फाइव पहले से है यहाँ पे ऑलरेडी, और one upon s square plus six square, तो सिक्स यहाँ पे ए की जगह पे क्या है, सिक्स है, ए की जगह पे क्या है, सिक्स है। तो आंसर में क्या है, वन अपॉन ए मतलब कि one upon six sine A t मतलब कि साइन सिक्सटी, तो ये हो जाएगा five upon six sine sixty, ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। अब अगर देखो अपन क्या सीखे थे, अपन क्या सीखे थे, अगर इसका Laplace निकालते हैं फाइव अपॉन सिक्स, ठीक है, साइन सिक्सटी का Laplace निकालते हैं, तो ये क्या होता है फॉर्मूला इसका, six upon s square plus six का होल स्क्वायर, सिक्स से सिक्स कट गया तो ये five upon s square plus thirty six हो गया। तो इससे ये पता चलता है कि हाँ सर इसका क्या हो रहा है, उल्टा हो रहा है। मतलब अब तक क्या कर रहे थे, अब तक अपन को क्वेश्चन ये दिया हुआ रहता तो अपन निकाल रहे थे तो ये आ जाता आंसर, लेकिन Laplace Invers से इसको क्या करते हैं अपन फंक्शन ऑफ टी में दोबारा कन्वर्ट करते हैं। तो थोड़ा बहुत समझ में आ रहा होगा माय डियर फ्रेंड्स, तो आप इसको नोट करो ना, मैं फटाक से मिटा के दो तीन क्वेश्चंस और बताता हूँ ताकि फॉर्मूला आपके दिमाग में बैठे, ठीक है।
Laplace Invers में दिक्कत होगा, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, प्रैक्टिस करोगे एक दो तीन चार पाँच बार तब जाके क्लियर होगा, दिक्कत एक बार में दूर होने वाला इसका नहीं है, ठीक है। क्योंकि अभी जस्ट Laplace Transform पढ़े हो तो ये थोड़ा इतनी जल्दी शॉर्ट आउट नहीं होगा, प्रैक्टिस करोगे हो जाएगा, ठीक है। और तब तक मैं भी कल तक फिट हो जाऊंगा तो और अच्छा एनर्जी लेवल मिलेगा मुझे भी। चलिए एक और क्वेश्चन लगा लेते हैं, जैसे कि बोल दें, चलिए जैसे कि बोल दे कि Laplace inverse S upon S square twenty five, ठीक है। तो फॉर्मूला देखो आपके सामने यहाँ पर ही है, अपन मैच करेंगे कि एस अपॉन ये किस पे फॉर्मूला पे बैठ सकता है। तो चलो इसको पहले एक बार रीराइट करते हैं। रीराइट करके क्या लिख सकते हैं, रीराइट करके लिख सकते हैं Laplace inverse S upon S square twenty five को लिख सकते हैं फाइव का होल स्क्वायर। अब आप कंपेयर करो, क्या ये आपको लग रहा है कि इस फॉर्मूले पे बैठ गया है S upon S square plus A square? देखो S upon S square plus A square, ये क्या फॉर्मूला होता था इसका, cos A T. S upon S square plus A square क्या हो गया, कॉस ए टी। तो देखो अब इस फॉर्मूले पे बैठ गया है ना ये, तो अपन इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं कॉस ए की जगह पे क्या है, कॉस फाइव टी। ये आपका क्या निकल गया, Laplace Invers निकल गया। मतलब उल्टा है, जस्ट उल्टा है। फंक्शन ऑफ टी को फंक्शन ऑफ एस में कन्वर्ट करते थे Laplace Transform लगा के, और Laplace फंक्शन ऑफ एस को फंक्शन ऑफ टी में कन्वर्ट कर रहे हैं, फंक्शन ऑफ एस को फंक्शन ऑफ टी में कन्वर्ट कर रहे हैं Laplace Invers से, और Laplace Invers बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन और लगा लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। चलिए आप लगा लीजिए क्वेश्चन। देखिए Laplace inverse one upon S का पावर फोर, वन अपॉन एस का पावर फोर, ये मान लो चलो कि इसका आपको Laplace निकालना है, ठीक है, Laplace Invers निकालना है, सॉरी Laplace बैठा हुआ मुंह में। तो कैसे निकालेंगे, देखो ऐसे निकाल सकते हैं क्या, फॉर्मूला पहले मिलाओ। फॉर्मूला ये इस पे बैठ रहा है क्या, Laplace inverse one upon S का पावर एन में बैठ रहा है क्या, ये क्या था इसका फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला है टी का power n minus one, n minus one का फैक्टोरियल, यही फॉर्मूला है। और देखो इसको ये सेटिस्फाई भी कर रहा है, वन अपॉन एस का पावर फोर, वन अपॉन एस का पावर एन, मतलब एन की जगह पे क्या है, फोर है, तो इसको बैठा दो, तो इसका Laplace क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टी का power four minus one, four minus one का फैक्टोरियल। देखो एन के जगह पे क्या बैठा दिया अपन ने, सिंपली एन के जगह पे क्या बैठा दिया, फोर बैठा दिया। तो ये कुछ इस प्रकार का हो जाएगा t cube upon three factorial, ठीक है। तो ये हो गया t cube upon three into two into one, factorial में उल्टा हो जाता है, उल्टा गिनती करके अपन मल्टीप्लाई कर देते हैं सिक्स, ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है माय डियर फ्रेंड। तो आप प्लीज़ देखिए इस फॉर्मूले को अच्छे से याद कर लेना, इसको आप अच्छे से लर्न कर लो, ताकि जब तक आप लर्न नहीं करोगे इसको अच्छे से तब तक आप आगे दिमाग आपका काम नहीं करेगा। लर्न करने में हमेशा याद रखना, ये तो खैर केस पता चल जाता है, अगर ऊपर एस है तो इससे आप समझ जाओगे कि एस है तो कॉस वाला केस होगा, और ऊपर अगर कोई कांस्टेंट है, कभी वन नहीं होगा, कोई कांस्टेंट ही दिया हुआ है क्वेश्चन में, जैसे कि फाइव दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ है, अपन क्या करेंगे उसको बाहर निकालेंगे। तो जब भी ऊपर एक कांस्टेंट रहेगा तो आप समझ जाएंगे कि ये किसका केस है, ये केस है आपका साइन का। तो फ्रेंड आप इस फॉर्मूले को लिख लो, अपन अब मिलेंगे अगले लेक्चर में। जो पेड वाले बच्चे हैं उनको ये लेक्चर मिल जाएगा। फ्रेंड मैं फिर से बोल रहा हूँ, जिसने कोर्स को ज्वाइन नहीं किया प्लीज़ ज्वाइन कर लो, क्योंकि फ्री कंटेंट आपको मिल तो जाएगा यूट्यूब पे, लेकिन वो आपके लिए सफिशिएंट नहीं होगा एग्जाम लेवल के लिए, और कोई इतना डीपली आपको कभी बताने वाला भी नहीं है। फॉर्मूला आप जब तक याद नहीं करोगे, सॉल्व करने का तरीका नहीं सीखोगे, तब तक आप सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो खैर वो आपके ऊपर है कि आप कोर्स लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते हैं। तो फ्रेंड जो भी पेड वाले बच्चे हैं वो इस फॉर्मूले को लिखकर याद कर लेंगे, ताकि हमारा जो पहला टॉपिक होगा फर्स्ट शिफ्टिंग का, उसको अपन अच्छे से कर पाएँ। तो फ्रेंड इसको नोट कर लो, फिर अपन मिलते हैं अगले क्लास में। तो टेक केयर, बाय बाय।